Hello everyone, welcome to EduTap. I hope friends अब आप लोगों को स्ट्रीमिंग आ रही है। अगर स्ट्रीमिंग आ रही है तो प्लीज़ जल्दी से येस टाइप करके बता दीजिए ताकि हम लोग यहाँ पर मैं हमारा सेशन जल्दी से स्टार्ट कर सकें। And I am extremely sorry, थोड़ा सा लेट हो गया क्योंकि सेशन कनेक्ट नहीं हो पा रहा था, गो लाइव का ऑप्शन ही नहीं क्लिक हो पा रहा था। So I am extremely sorry for being late. तो चलिए जल्दी से हम यहाँ पर मैं हमारा सेशन स्टार्ट कर देते हैं, ज़्यादा समय हम लेंगे नहीं शुरुआत में, ठीक है। जल्दी से आप लोग आपके सेशन की जो लिंक है वो शेयर कर दीजिए। And thank you very much friends, यहाँ पर मैं 180 लाइक्स ऑलरेडी हो चुके हैं, आप हर रोज़ एक नया रिकॉर्ड बनाते जा रहे हो, ठीक है। जब भी मैं लाइव आता हूँ आपके बहुत सारे लाइक्स हो चुके होते हैं already, so thank you very much. तो जल्दी जल्दी से आप लोग सेशन की लिंक को जहाँ भी शेयर कर सकते हो वहाँ पर मैं शेयर कर दीजिए फ्रेंड्स, ओके। और लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना जल्दी से। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर मैं हमें कांटेक्ट कर सकते हो। कोर्स परचेज करना है, कोर्स से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए आपको, डेमो लेक्चर्स देखने, आप यहाँ पर मैं चले जाइए, यहाँ पर आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएगी, ओके। तो शेयर ज़रूर करना है आप लोगों ने, जितने भी लोग देख रहे हैं प्लीज़ शेयर कर देना यार, क्योंकि इससे ही आ, हम लोगों को बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिलता है और ज़्यादा ऐसे ही काम करते रहने का, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। Now friends, एक क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, थर्टी सेकेंड से जल्दी से इसका आंसर बताइए, फिर मैं आपको ये पूरा टॉपिक करवा दूंगा अच्छे से। ये मेरा प्रॉमिस है कि मैं आपको पूरा टॉपिक करवा दूंगा। एक क्वेश्चन पकड़ते हैं हम सिर्फ, और क्वेश्चन की मदद से हम पूरा टॉपिक कर लेते हैं। तो आप जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसकी कविताओं और विचारों को पंचवाणी और बीजक नाम के जो ग्रंथ है उनके अंदर में सुरक्षित किया गया है? मैं बहुत अच्छा हूँ, I think शायद आप भी बहुत अच्छे होंगे, सेफ होंगे इस सिचुएशन में। और आज का सेशन बहुत ज़्यादा मोटिवेटिंग होगा फ्रेंड्स, क्योंकि आज हम बहुत महान महान लोगों के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलो जल्दी से बताओ, सोशल आर्मी, जल्दी जल्दी आंसर करो। <laughs> थैंक यू नैना जी इतने अच्छे अच्छे बातें लिखने के लिए। ओके चलो आंसर आ गया मेरे पास में। ये क्वेश्चन पूछा था सितंबर 2016 में। अब क्या हुआ, दिसंबर 2018 में उन्होंने फिर से कॉपी पेस्ट कर दिया क्या? देखो, पंचवाणी और बीजक में निम्नलिखित में से किस महान हस्ती के छंद और विचारों को संरक्षित किया गया था? आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि फिर से उन्होंने same to same question repeat कर दिया कि पंचवणी, पंचवानी और बीजक के अंदर में कौन से महान हस्ती के विचारों को संरक्षित किया गया।
तो इसीलिए आपके लिए जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स है ना फ्रेंड, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मैं कई बार आप लोगों को बता चुका हूँ, इवन मैं आज आपको एक ऐसा टॉपिक करवाने वाला हूँ अभी आगे जाकर जिसमें एक टॉपिक, वन टॉपिक, ठीक है, एट क्वेश्चंस वाला भी अभी आपके सामने एक सीरीज आएंगी अभी आज ही के वीडियो के अंदर में, तो जल्दी जल्दी शेयर कर देना। ये भी मैं आपको करवाऊंगा और आपको बताऊंगा कि कैसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर में ही है। Thank you Vikas ji. Okay, तो शीतल जी एक प्लेलिस्ट बन चुकी है, आप वहां से जाकर सारे वीडियोस देख सकते हो, ठीक है। प्लेलिस्ट बना दी गई है, मैं कोशिश करूंगा कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया जाए। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो मैं आपको इसका आंसर जल्दी से बता देता हूँ। वैसे इसका आंसर है संत कबीर, ठीक है। अब संत कबीर के ऊपर में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मतलब ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना है, आपको माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स संत कबीर के बारे में पता होनी चाहिए। ये क्वेश्चन तो चलो ठीक है आपको आ गया, लेकिन आपको उनके बारे में पता होना चाहिए, ओके। तो फ्रेंड्स आपको पता है कि हमारे भारत के अंदर में बहुत सारे संत हुए हैं, महात्मा हुए हैं, ठीक है, जिन्होंने हमें अच्छी अच्छी बातें सिखाई है। उसी में से एक थे संत कबीर, ठीक है। इनका जो आ, इनकी जो परवरिश हुई है फ्रेंड्स, ठीक है, ये कहाँ पर में हुई है? मुस्लिम जुल्हा फैमिली में। जुल्हा मतलब क्या होता है, जो वीवर्स होते हैं ना, जो कपड़े वगैरह बुनते हैं, उनको जुल्हा बोला जाता है। तो ये कहाँ पर में इनका पालन पोषण कहाँ पर में हुआ है? एक मुस्लिम घर के अंदर में इनका पूरा पालन पोषण हुआ है, ये आपको याद रखना है। बनारस नाम की, बनारस जो है, ठीक है, वाराणसी, वहां पर में इन्होंने बहुत अच्छी अच्छी बातें हमको सिखाई है, ठीक है। बहुत इन्होंने दोहे लिखे हैं, छंद लिखे हैं। इनके जितने भी वर्सेस है, ठीक है जी, इनके जो महान विचार है वो साखी और पद, ये जो विशाल संग्रह है, इनके अंदर में इनके सारे विचार जो है वो संग्रहित किए गए हैं। ये आपको याद रखना है। जो उनके दोहे है, ठीक है, जो उन्होंने अच्छी अच्छी बातें हमको सिखाई है, वो कहाँ संग्रहित की गई है? साखी और पद नाम के अलग अलग किताबों के अंदर में, साधारण भाषा में अगर मैं बात करूँ तो। लेकिन समय बीतता गया, आगे में फिर गुरु ग्रंथ साहिब की रचना हुई, पंचवाणी की रचना हुई, बीजक की रचना हुई। तो इन इन महान ग्रंथों के अंदर में भी गुरु ग्रंथ साहिब, पंचवाणी और बीजक, इसके इन इन महान ग्रंथों के अंदर में भी कबीर कबीर के जो दोहे हैं उनको जगह दी गई। तो आप समझ सकते हो कि कबीर कितने महान थे, उनके विचार कितने महान थे। मैं आगे में आपको एक बहुत अच्छा दोहा भी उनका बताऊंगा, ठीक है। तो क्या क्या याद रखना है फ्रेंड्स इस स्लाइड में से? बफरिंग तो नहीं हो रही मेरे तरफ में, तो नहीं हो रही है। Thank you Srishti ji. तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स, क्या क्या, साखी और पद नाम के संग्रहों के अंदर में इनके वर्सेस को हमने सुरक्षित किया हुआ है, संग्रहित किया हुआ है। बाद में जब गुरु ग्रंथ साहिब, पंचवाणी और बीजक की रचना हुई, तब वहां पर में भी इनके महान विचारों को जगह मिली हुई है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। चलो कुछ और बातें भी हम कबीर के बारे में जान लेते हैं, संत कबीर के बारे में, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। तो देखो संत कबीर जो है फ्रेंड्स, ये हमेशा जो हिंदुइज्म और इस्लाम धर्म के अंदर में जो रूढ़िवादी जो धारणाएं होती थी, ठीक है, जो प्रचंड होते थे, ऐसा करो, हवन करो, ये करो, वो करो, उन सबका ये मजाक उड़ाते थे, रिडिक्यूल करते थे। ये पॉइंट आपको याद रखना, ये एग्जाम में कोई भी एक स्टेटमेंट के रूप में आपसे पूछा जा सकता है कि क्या संत कबीर जो हिंदुइज्म और इस्लाम के अंदर में जो प्रपंड जो हुआ करते थे, प्रचंड जो धार्मिक परंपराएं थी, क्या उनका मजाक उड़ाते थे, उनको विरोध करते थे? तो हाँ, ये उन सारी जो गलत धारणाएं थी उनका ये मजाक उड़ाया करते थे। इनका मानना था कि जो सुप्रीम गॉड है वो फॉर्मलेस है, मतलब उसका कोई आकार नहीं है, वो निराकार है, वो एक एनर्जी है, जो भगवान है वो एनर्जी है, ठीक है। वो मूर्ति पूजा में नहीं मानते थे, वो मानते थे कि भगवान का कोई आकार नहीं है, फॉर्मलेस सुप्रीम गॉड में मानते थे संत कबीर जी। प्लीज़ इसको याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मुझे उम्मीद है कि ये पॉइंट के ऊपर में आपसे कोई स्टेटमेंट बना के पूछा जा सकता है, ठीक है। सर मेरी एक फ्रेंड पाइजो लॉटिट्यूड, <laughs> चलो उसके बाद में फ्रेंड्स इनका मानना था कि अगर आपको आ, मुक्ति प्राप्त करनी है, ठीक है, साल्वेशन प्राप्त करना है, तो आपको भक्ति और डिवोशन का सहारा लेना पड़ेगा, ठीक है, ठीक है, आपको भक्ति करनी पड़ेगी भगवान की, अच्छे काम करने पड़ेंगे, डिवोशन देना पड़ेगा, खुद को भगवान को समर्पित करना पड़ेगा, तभी आप साल्वेशन या फिर मुक्ति प्राप्त कर सकते हो। ये भी पॉइंट याद रखिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये सब कबीर का मानना था। क्या क्या मानते थे वो? भगवान फॉर्मलेस है, उनका कोई आकार नहीं है, अगर भगवान को पाना है, भगवान के भगवान के चरणों में खुद को अर्पित करना है, तो आपको उनकी भक्ति करनी पड़ेगी, डिवोशन करना पड़ेगा। उसके बाद में फ्रेंड्स, ये वैसे तो हिंदुइज्म और इस्लाम दोनों का दोनों के अंदर की जो गलत बातें थी, जो धारणाएं थी, उनका विरोध करते थे, फिर भी हिंदू और मुस्लिम दोनों ही इनके फॉलोअर थे। Very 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 important point, ये स्टेटमेंट बना के आपसे एग्जाम में ज़रूर पूछेगा। आपको बोला जाएगा कि उनके फॉलोअर सिर्फ हिंदू थे, नहीं, आपको याद रखना है उनके फॉलोअर में हिंदू भी थे और मुस्लिम भी थे। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज़ इसको ध्यान रख लो। एक बार रिवाइज करवा दूं जल्दी जल्दी। चलो देखो, इनका जन्म मुस्लिम जुलाहा फैमिली में हुआ था, ठीक है, ये पहला पॉइंट आपको याद, सॉरी इनका इनकी परवरिश यहाँ पर में हुई थी। उसके बाद में फ्रेंड्स आपको याद रखना है कि इनके ओरिजिनली इनके जो विचार थे वो साखी और पद नाम के संग्रह के अंदर में संग्रहित किए गए हैं। फिर बाद में जब गुरु ग्रंथ साहेब, पंचवाणी और बीजक बनी, तब यहाँ पर में भी इनके महान विचारों को जगह दी गई। उसके बाद में इनका मानना था कि जो ईश्वर है वो फॉर्मलेस है, कोई आकार नहीं है। अगर आपको साल्वेशन चाहिए, मुक्ति चाहिए, तो आपको भक्ति और डिवोशन करना पड़ेगा भगवान की, ठीक है। और हिंदू और मुस्लिम दोनों ही तरह के इनके फॉलोवर थे। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जो भी क्वेश्चन बन सकते वो सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ बता दी है। अब अब इसका आंसर देखो, अब आपके लिए कितना आसान हो जाता है ये क्वेश्चन। और दोनों क्वेश्चन, सिर्फ ये क्वेश्चन नहीं, दिसंबर 2018 में जो पूछा था वो भी देखो। पंचवाणी और बीजक में किसके विचारों को संग्रहित किया गया है? अभी मैंने आपको बताया कि संत कबीर के विचारों को संग्रहित किया गया है दोनों में, पंचवाणी में भी है और बीजक में भी है, और गुरु ग्रंथ साहिब में भी है, ये भी आपको याद रखना है।
देखो अभी मैं ना कमेंट नहीं ले रहा यार, प्लीज़। मैं ना थोड़ा सा हर्ट हो जाता हूँ छोटा सा जब आप ऐसे बोलते हो ना कि सर हम आप, आप हमारे कमेंट नहीं ले रहे। मैं पढ़ा रहा हूँ ना यार, प्लीज़ कॉपरेट। आपको पता है सिलेबस बहुत बड़ा है, तो चलो जल्दी जल्दी पढ़ते हैं। मैं लास्ट में आपके सबके कमेंट ले लूँगा, पाँच मिनट रुक के, ठीक है। अभी थोड़ा सा प्लीज़ आप पढ़ लो। उसके बाद में दिसंबर 2018 का क्वेश्चन भी देख लो। पंचवणी और बीजक के अंदर में निम्नलिखित में से किसके छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है? तो संत कबीर है, ठीक है। फिर अगर से वापस से आपके 2019 में, 2020 में, उन्नीस तो गया, <laughs> 2020-21 कभी भी ये क्वेश्चन आए तो प्लीज़ इसको याद रखना है आपने, ठीक है। अब याद रहेगा आपको, वेरी गुड। अब चलो बात निकली है तो दूर तक जाएंगी, ठीक है। तो एक दोहा हो जाए संत कबीर जी का आप लोगों के लिए। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, कहे कबीर हरि पाइए मन ही की प्रतीत। तो फ्रेंड्स आपके मन में है, ठीक है। अगर आपके मन ने हार मान ली कि आप क्लियर नहीं कर सकते एग्जाम, आप KVS क्लियर नहीं कर सकते, आपको जॉब नहीं लग सकती, आपको तो सिर्फ एक आ, क्या नब्बे मार्क्स आ जाएंगे, पंचानवे नंबर आ जाएंगे, उससे ज़्यादा क्या लाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स ये गलत बात है। अगर आपके मन ने मान लिया कि हाँ हम जीत सकते हैं, आपको आपको मिल जाएंगे 125 प्लस मार्क्स, ठीक है। महबूब अली जी, ठीक है, महबूब अली ही नाम था आई थिंक शायद, जो कल मुझसे पूछ रहे थे कि सर 125 नंबर कैसे लाए, है ना, अली नाम था उनका, मैं पहला नाम भूल गया, तो सॉरी। तो यही है, आपको अपने मन में विश्वास रखना है। सबसे पहली चीज़, पढ़ाई तो करनी है बट मन में विश्वास रखना है आपको कि आप ला सकते हो। उसके बाद आपको स्टडी करनी है, ठीक है, आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है और रिवीजन करना है। बस ये तीन चीज़ें चाहिए होती है आपको करने के लिए। पहले तो विश्वास रखना है मन में, एक बार स्टडी कर लेनी है और बार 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 रिवाइज करना है। हो सकता है पहली बार में समझ में ना आए, कोई बात नहीं, किसी को समझ में नहीं आता, कोई कोई भी बचपन से ना जब वो जन्म लेता है तब से सीख कर नहीं आता है। मैं मुझे मुझे थोड़ी ना मेरे मम्मी ने बता दिया था बचपन में कि हाँ चलो संत कबीर के दोहे जो है वो पंचवाणी और बीजक में संग्रहित है, पढ़ा ना मैंने, ठीक है। Sonia ma'am, Ankur sir, Anchit sir, हम सब ने, चाहे आप और बड़े बड़े लोगों का एग्जाम्पल ले लिए ले लीजिए, अब्दुल कलाम जी, क्या वो पहले से पढ़कर आए थे? नहीं, बाद में उन्होंने सीखा। तो फ्रेंड्स आपको सीखना है, दस बार हारोगे, दस बार खड़े होना है, स्टडी करनी है, रिवीजन करना है और विश्वास रखना है कि आप 125 प्लस मार्क्स ला सकते हो, आप KVS क्लियर कर सकते हो, आप NVS क्लियर कर सकते हो, आप सरकारी नौकरी पा सकते हो। प्लीज़ ये विश्वास रखिए, ठीक है। इसको याद रखना हमेशा, मन में कभी भी हार नहीं लाना है, मन में हमेशा पॉजिटिविटी रखनी है। Very good, high thinking dance academy आ जाएंगे आपके मार्क्स बिल्कुल। अच्छा चलो सर, आप क्या KVS सर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवा रहे हो, संत कबीर पर क्वेश्चन पूछा, तो क्या आप सिर्फ संत कबीर बताकर आगे बढ़ जाओगे? नहीं, ऐसा नहीं होगा। हमें पता चला कि संत कबीर मतलब के जो रिलीजियस, जो डाइट जो हमारे है संत है, उन पर सवाल पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो भी साथ में बताऊंगा। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे और उनके आंसर देखेंगे, उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे। उससे उसका हम सहारा लेकर उससे समझेंगे कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उस बेसिस पर जो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं उस पर हम पढ़ाई करेंगे। जैसे अभी तुलसीदास जी सूरदास पे क्वेश्चन नहीं पूछा है, ठीक है, मुझे दिखा नहीं, अगर मेरे को दिखेगा तो मैं आपको वो भी करवा दूंगा। तो फ्रेंड्स मैं आपको ये भी पढ़ा देता हूँ ताकि अगर इस पर क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग इसको कर पाए। जैसे संत कबीर थे, वैसे ही उसी समय के आसपास में तुलसीदास जी भी आए। ये राम, भगवान राम को बहुत ज़्यादा मानते थे। इनका मानना था कि भगवान राम, ठीक है, वो एक भगवान है जिसके ऊपर में उनकी आस्था रखी जा सकती है। उन, उनका रामायण के ऊपर में बहुत ज़्यादा विश्वास था। उन्होंने रामचरितमानस, ठीक है, इसकी, इसकी रचना की थी, ठीक है, रामचरितमानस। इसके अंदर में फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि पूरा रामायण उन्होंने अपने नज़रिए से बताया है रामचरितमानस के अंदर में, है ना। तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि रामचरितमानस की किसने की थी, तो इसकी रचना की थी संत तुलसीदास जी ने, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है फ्रेंड्स। और ये किसके, किसके समर्थी थे, किसके डिवोटी थे, भगवान राम के थे, ये आप लोग याद रखोगे। उसके बाद में सूरदास, ठीक है, सूरदास जो है ना ये कृष्णा के डिवोटी थे। आप देख सकते हो कृष्णा जी इनके भजन कितने ध्यान से सुन रहे है ना। तो सूरदास जी किसके थे, कृष्णा के डिवोटी थे, ये आप लोग याद रखोगे। सूरसागर, सूरासाव, सूरासरावली, ठीक है, और साहित्य लहरी, ये, ये कंपोजिशंस किसके हैं, सूरदास जी के। एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ओके। चलो किसके बारे में बताओ धीरज कुमार जी, उसके बारे में भी बताएंगे। किसके बारे में? तुलसीदास जी राम के डिवोटी थे, रामचरितमानस की रचना की। सूरदास जी कृष्णा, कृष्णा के डिवोटी थे, ठीक है, उन्होंने सूरसागर, सूरसरावली और साहित्य लहरी, ये तीन जो कंपोजिशन से इनकी रचना की थी। याद रहेगा ये, स्क्रीनशॉट ले लो लगे तो एक अगर चाहिए तो। उसके बाद में फ्रेंड्स मीरा नाम आप लोगों ने सुना होगा, ठीक है, मीराबाई का नाम सुना होगा आप लोगों ने, बहुत ज़्यादा फेमस है। अभी मैं आपके कमेंट नहीं ले रहा हूँ प्लीज़, हाँ थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, उसके बाद में मैं लास्ट में ले लूँगा क्योंकि बहुत सारी स्लाइड्स है, मुझे आपको एक पूरा चैप्टर करवाना है इसके बाद में, तो प्लीज़ कॉपरेट। मीराबाई ये फ्रेंड्स एक राजपूत प्रिंसेस थी, ठीक है, इनकी, इनकी मैरिज जो है वो बहुत छोटी उम्र में हो गई थी, लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिवोटी थी, बहुत ज़्यादा भक्त थी किसकी, कृष्णा जी की, ठीक है। आप लोगों ने ये सॉन्ग ज़रूर सुना होगा आई थिंक, मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैंने कई बार सुना हुआ है, ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन, ठीक है, ये, ये आपने सुना होगा।
तो फ्रेंड्स इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि ये कृष्ण भगवान की कितनी बड़ी फ़ैन थी, कितनी बड़ी भक्त थी उनकी। तो मीराबाई किसकी भक्त थी, किसकी डिवोटी थी, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे। तो ये कृष्णा की थी, ठीक है। ये किसकी अनुयायी थी, किसकी डिसाइपल थी, है ना, कोई ना कोई गुरु, ठीक है। तो रविदास, और जो ये रविदास थे ये एक अछूत जाति से बिलोंग करते थे। तो ये भी एक कमाल की बात है कि मीराबाई जो कि एक राजपूत प्रिंसेस थी, ठीक है, वो कृष्णा की फॉलोअर, और साथ ही साथ इनके जो गुरु थे वो कौन थे, रविदास, जो कि एक अछूत जाति से, एक छोटी जाति से आते थे। तो फ्रेंड्स वही कबीर जी का जो दोहा है वो यहाँ पर में लागू होता है, जाति ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ी रहन दो म्यान। तो वो बात यहाँ पर में भी लागू हो गई है। आप देख सकते हो रविदास जी जो कि एक अनटचेबल कास्ट के थे वो इनके गुरु थे। ये पॉइंट एग्जाम में पूछा जा सकता है कि मीराबाई के गुरु कौन थे, रविदास जी थे, ठीक है। तो प्लीज़ इसको याद रखिए। अच्छा, तो ये हम लोगों ने कुछ रिलीजियस डिवोटीज़ के बारे में देखा है, इस पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो प्लीज़ इसको आप लोग याद रखना अच्छे से। उसके बाद में फ्रेंड्स एक टॉपिक है जो मैं आपको करवाना चाहता हूँ, पूरा टॉपिक आपसे आज कवर करवा लेना चाहता हूँ मैं, प्लीज़ कोऑपरेट करना। डोमेन्स ऑफ अर्थ कोर्स में बहुत सारे लोगों ने पढ़ा होगा इसके बारे में मेरे साथ में, बट प्लीज़ आज इसको रिवाइज कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखो दिसंबर 2019 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, कहाँ के बारे में, अफ्रीका के बारे में, ठीक है, अफ्रीका कंटिनेंट के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा पॉइंट सही है। कब का क्वेश्चन है, दिसंबर 2019 का। एक क्वेश्चन पूछा गया था दिसंबर 2018 में, ठीक है, एक साल पहले, कि स्मॉलेस्ट साइज का कंटिनेंट कौन सा है। तो आप एक बात समझ पा रहे हो क्या फ्रेंड्स, ये लोग आपसे आपका नॉलेज चेक करें कि क्या आपको सभी सातों कंटिनेंट के बारे में पता है, ठीक है, अलग अलग कंटिनेंट के बारे में आपसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। तो मुझे अब तक सेवन क्वेश्चंस, अभी जब मैं अभी जब ये स्लाइड बना रहा था तब मिले हैं, मुझे और भी क्वेश्चंस दिखेंगे, मैं उसको आपको आगे वाली लाइव सेशन में कवर करवा दूंगा। तो फ्रेंड्स ये लोग आपसे कंटिनेंट के बारे में पूछ रहे हैं, तो क्यों ना हम यहाँ पर मैं सातों कंटिनेंट के बारे में एक बार पढ़ ले, एक लाइव एक, एक बार पूरी क्लास में, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, जितने भी पॉइंट बनते, जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उनके बारे में हम सारी की सारी चीज़ें पढ़ ले। ओके, तो आप लोग बताइए क्या आप लोग रेडी हो सारे कंटिनेंट के बारे में पढ़ने के लिए? पूरे कंटिनेंट के बारे में आज मैं आपको क्लियर करवा देता हूँ। वो सारे ये जितने भी क्वेश्चन है सातों वो भी आपको दे दूंगा, आप लोग इसको सॉल्व कर लेना। तो फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा बेसिक भी बता देता हूँ ताकि आपके और भी ज़्यादा क्वेश्चन, मतलब सात के अलावा और भी ज़्यादा क्वेश्चन आपके कवर हो जाए। देखो जो हमारी अर्थ है उसके अलग अलग पार्ट्स में हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। एटमॉस्फेयर आपको पता है, जो हवा है, जो वायु है, उस उसको हम एटमॉस्फेयर बोलते हैं। हमारा हमारा आसपास में जो हवा है सारी की सारी, जो हमारी ज़मीन है, ठीक है, जो भूमि है, उसको लिथोस्फीयर या फिर भूमंडल बोला जाता है। हवा को वायुमंडल या एटमॉस्फेयर, जो ज़मीन है उसको लिथोस्फीयर या फिर भूमंडल बोला जाता है।
जो पानी है उसको हाइड्रोस्फीयर या फिर जलमंडल बोला जाता है। और इन सभी का जो संगम है, ठीक है, इन सभी का जो संगम होता है उसको हम क्या बोलते हैं, बायोस्फीयर, ठीक है, जीव मंडल, जहां पर में जीवन उत्पन्न हो सकता है, क्योंकि जीवन उत्पन्न होने के लिए तीनों चीज़ों की ज़रूरत होगी किसी ना किसी फॉर्म में, है ना। तो फ्रेंड्स ये ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बायोस्फीयर क्या होता है, तो बायोस्फीयर वो जगह है जहां पर में तीनों चीज़ों का संगम होता है। तो लिथोस्फीयर आप याद रखो, सॉलिड पोर्शन ऑफ अर्थ, ये वाला आपका ज़मीन जिस पर आप अभी खड़े होगे, है ना, कोई हवा में तो नहीं है ना जो मेरा हवा में रहकर वीडियो देख रहा है, सभी ज़मीन पर होंगे किसी ना किसी फॉर्म में। एटमॉस्फेयर में भी होंगे, एटमॉस्फेयर आसपास हवा होगी, ठीक है, तो ये सारा एटमॉस्फेयर है। हाइड्रोस्फीयर मतलब पानी, ठीक है, जहाँ पर में मछलियाँ वगैरह रहती है, हाइड्रोस्फीयर आपका पानी, जहाँ जहाँ भी पानी है इंक्लूडिंग आइस, आइस भी हाइड्रोस्फीयर में आता है, ठीक है, क्योंकि वो भी एक तरीके का पानी है। वाटर वेपर वो भी हाइड्रोस्फीयर में आता है क्योंकि वो भी एक तरीके का पानी है। तो इन तीनों का जो संगम है, ठीक है, ये, ठीक है, ये है biosphere. Biosphere is a narrow zone where we find land, water and air together, जहाँ पर में ये तीनों चीज़ें पाई जाती है, यहाँ पर में लाइफ सस्टेन करती है। अभी आप देखो, आप, मैं, हम तीनों को, मतलब हम तीनों को नहीं, हम सबको इन तीनों चीज़ों की ज़रूरत है ना, ठीक है, पानी की ज़रूरत है, हवा की ज़रूरत है और ज़मीन की तो ज़रूरत है ही, हवा में तो नहीं खेल सकते हम। तो फ्रेंड्स ये तीनों चीज़ को मिलाकर बायोस्फीयर बोला जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ओके, प्लीज़ ध्यान रखिए। अब फ्रेंड्स जो लिथोस्फीयर है, जो लिथोस्फीयर है, जो आपका ज़मीन है, उसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। Very important topic, very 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 important concept. दो पार्ट, एक होता है आपका लैंड मास, ठीक है, और एक होता है ओशियन के नीचे। देखो ये आपका लैंड मास है, लैंड मास है, ज़मीन है आपकी, यहाँ पर मैं देखो ये ज़मीन है, लेकिन जो पानी है उसके नीचे में भी तो ज़मीन होती है ना, पानी थोड़ी ना हवा में तैर रहा है, पानी के नीचे भी तो ज़मीन होगी। तो वाटर बॉडी के जो बेसिन्स के अंदर में जो ज़मीन होती है वो भी आपके लिथोस्फीयर में ही आती है। तो कंटिनेंट और ओशियन बॉडीज़ का जो बेसिन है, इन दोनों को ही हम लिथोस्फीयर के अंदर में गिनेंगे। तो प्लीज़ इसको ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा कौन है, पूजा राज जी झूला झूलते हुए वीडियो देख रहे हैं, तो चलो अच्छी बात है, वो एटमॉस्फेयर में बैठ के देख रहे हैं, चलो अच्छी बात है, गुड, <laughs> नई बात पता चली आज, अच्छी है। तो ये आपको याद रहेगा। अब फ्रेंड्स जो हमारा ये कंटिनेंट्स है, ठीक है, वो सात हिस्सों में बटे हुए हैं। कौन कौन से हैं आप यहाँ पर मैं देख सकते हो, ठीक है, अलग अलग हमारा कंटिनेंट है, ये हमारा हमारे अलग अलग ओशियन है। तो फ्रेंड्स लिथोस्फीयर के बारे में हम थोड़ा सा जान लेते हैं, ओके। अब आप ध्यान से देखो, all the oceans of the world are connected with each other. आप यहाँ पर मैं देख सकते हो सारे के सारे ओशियंस जो है ना वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। देखो ये सदर्न ओशियन है, यहाँ पर मैं देखो ये पैसिफिक ओशियन से, ठीक है, इंडियन ओशियन से, अटलांटिक ओशियन से, नॉर्थ अटलांटिक, या ये तो पूरा अटलांटिक ओशियन ही है, अटलांटिक ओशियन जो आर्कटिक ओशियन से, सारे के सारे ओशियंस एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, very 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 important point. ये आपको एग्जाम में कोई स्टेटमेंट के रूप में पूछा जाएगा, ध्यान रखो। All the oceans of the world are connected with one another, अगर ये क्वेश्चन आए तो आप इसको राइट स्टेटमेंट मानोगे।
एक बात और, आपने देखा होगा कि हम लोग, आपने देखा है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है, 8848 है ना, या फिर कुछ लोग इसको 8850 मीटर भी बोलते हैं राउंड फिगर में। तो ये 8850 मीटर कहाँ से, हम कहाँ से गिनते हैं इसको? हम इसको गिनते हैं समुद्र तल से, समुद्र के तल से, सी लेवल से। अब सी लेवल से क्यों गिना जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये एग्जाम में पूछा था जो मैंने आज कवर नहीं किया है, वो मेरे से गलती से रह गया है, मैं आपको किसी और एक लाइव सेशन में करवा दूंगा। सी लेवल से क्यों गिना जाता है? क्योंकि पूरे दुनिया भर के जितने ओशियन है उसका सी लेवल समान है, मतलब पानी का जो लेवल है ना वो उतना ही है। ऐसा नहीं है कि अटलांटिक ओशन में पानी इतना है और इंडियन ओशन में इतना है, पैसिफिक ओशन में इतना है, ऐसा नहीं, ऐसा थोड़ी होगा। सारे ओशन कनेक्टेड है तो सबका पानी का जो लेवल है वो सेम रहेगा। ओके, तो सी लेवल पूरे दुनिया भर में सेम होता है, ये आपको याद रखना है। इसीलिए हम जो ऊंचाई है वो किस में गिनते हैं? सी लेवल से गिनते हैं, क्योंकि सारे दुनिया भर में समुद्र के तल समान है, सी लेवल सेम होता है। ओके, ये क्वेश्चन पूछा गया था तो प्लीज़ इसको याद रखना। अब देखो, मैंने आपको बताया है कि सी लेवल से हम गिनते हैं, तो माउंट एवरेस्ट की जो पीक है वो कितनी है? ऑफिशियली 8848 मीटर। कई जगह पे आप इसको 8850 मीटर भी बोलते हैं, बट आ, हमारे बुक्स में 8848 मीटर दिया तो हमें इसको यही पढ़ना है। उसके बाद में फ्रेंड्स ये सबसे ऊंचा पीक है, मतलब सबसे ऊंची जगह, ठीक है, ये माउंट एवरेस्ट मान लो। तो सबसे नीची जगह कौन सी है सर? सबसे नीची ये है Mariana Trench. Very very important question friends, very, मैं मतलब कितने वी लिखूँ यहाँ पर मैं। ये क्वेश्चन इवन आपके तलाठी के एग्जाम में पूछा जाता है, ये क्वेश्चन आपके पीसीएस एग्जाम में पूछा जाता है, ये क्वेश्चन आपके बैंकिंग के एग्जाम में पूछा जाता है, यही क्वेश्चन आपके KVS के एग्जाम में, NVS के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ग्रेटेस्ट डेप्थ, सबसे नीची जगह कौन सी है? मारियाना ट्रेंच। कितनी है, ठीक है, कितनी है इसकी गहराई? 1102 मीटर, पैसिफिक ओशियन के अंदर में ये मारियाना ट्रेंच है। तो प्लीज़ इसको याद रखिए। ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे गहरा पॉइंट कौन सा है? मारियाना ट्रेंच है। और कहाँ, कौन से ओशियन में है? तो सर ये है पैसिफिक ओशियन में, प्रशांत महासागर में। <sighs> तो ये दोनों पॉइंट याद रखिए प्लीज़, मारियाना ट्रेंच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिन लोगों ने शेयर नहीं किया यार वो प्लीज़ एक बार शेयर भी कर दो, ठीक है। सभी लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, हम तो कम से कम साढ़े तीन सौ लाइक्स तो हो ही जाने चाहिए इस लाइव सेशन के अंदर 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 में ही। तो चलो जल्दी जल्दी एक बार दबा के शेयर कर दो ताकि ऐसे मैं मोटिवेटेड फील करता रहूँ। उसके बाद में फ्रेंड्स बहुत सारे लोगों ने जो है ना वो माउंट एवरेस्ट वगैरह को पार किया हुआ है, ठीक है, पार नहीं किया है, उसकी चढ़ाई की है। ओके, तो फ्रेंड्स पहला इंसान कौन थे, ठीक है, पहला इंसान, पहले इंसान कौन थे जिन्होंने माउंट एवरेस्ट के ऊपर में चढ़ाई की? तो तेनजिंग नॉर्वे शेरपा, ठीक है, ये इंडिया की तरफ से, ठीक है, इंडियन साइड से चढ़ाई करने वाले पहले पर्सन थे तेनजिंग नॉर्वे शेरपा, ठीक है। और एडमंड हिलेरी ये न्यूजीलैंड के थे जिन्होंने माउंट एवरेस्ट के ऊपर में सबसे पहले चढ़ाई की थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है।
ये तो नहीं पूछेंगे, ये इसके चांसेस बहुत कम है पूछे जाने के। एग्जाम में क्या पूछेगा कि पहली महिला कौन थी जिसने माउंट एवरेस्ट के ऊपर में चढ़ाई की, तो उनका नाम था जंको, जंको ताबेई, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड, जंको ताबेई जो है ये पहली महिला थी जिन्होंने माउंट एवरेस्ट के ऊपर में चढ़ाई की थी और ये जापान की थी। Very important question, very very important question. पहली महिला कौन थी जिसने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ा? जंको ताबेई, जापान की थी ये। अच्छा सर, इंडियन कौन थी? इंडिया की भी तो चढ़ी होंगी ना कोई। हाँ देखो इतनी सारी महिलाएं ये वीडियो देख रही है, तो महिलाएं किसी से कम थोड़ी है हमारे इंडिया की। तो हमारे इंडिया की एक महिला थी बचेंद्री पाल, ठीक है, इन्होंने हमारे इंडिया की तरफ से सबसे पहले माउंट एवरेस्ट के ऊपर में चढ़ाई की थी, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। तो महिलाएं भी किसी से कम नहीं है। अब बात आती है सात कंटिनेंट की, सातों कंटिनेंट के बारे में भी पढ़ा दो सर जल्दी से, ठीक है, क्योंकि इसके ऊपर में अब तक सात क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। बढ़िया है ना, सात कंटिनेंट सात क्वेश्चन, गुड। तो फ्रेंड्स सात कंटिनेंट हैं, उसमें से सबसे बड़ा कंटिनेंट है आपका एशिया, ये सबको पता है, ठीक है, एशिया कंटिनेंट सबसे ज़्यादा बड़ा है, ये सबको पता है। बट एग्जाम में ये नहीं पूछेंगे आपसे सबसे बड़ा कंटिनेंट कौन सा है, आपसे पूछेगा बेसिक चीज़ें, ठीक है। क्या हो गया है राजेंद्र कौर जी को? आ, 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 आ। अच्छा, राजेंद्र कौर जी ने मैसेज डिलीट कर दिया है, बता दीजिए राजेंद्र जी क्या है, ठीक है, क्या डाउट था आपका, ठीक है। एशिया, तो फ्रेंड्स एशिया जो है वो सबसे बड़ा कंटिनेंट है, लेकिन आपको उसके बारे में और भी ज़्यादा चीज़ें पता होनी चाहिए। ये लार्जेस्ट कंटिनेंट है, जितना भी अर्थ के ऊपर में लैंड अवेलेबल है, जितनी भी भूमि अवेलेबल है, उसका वन थर्ड पार्ट, ठीक है, वो एशिया कंटिनेंट में आता है। अब एग्जाम में आपको कंफ्यूज कैसे करेगा, ध्यान से सुनो आप लोग, एग्जाम में कैसे आपको किया जा सकता है। एग्जाम में आपको बोलेगा कि एशिया के पास में वन, वन फोर्थ लैंड है, तो वो क्या होगा, वो पॉइंट गलत हो जाएगा, कि, क्योंकि कितना है, एक तिहाई है, वन एक चौथाई नहीं, तो ऐसे कंफ्यूज किया जा सकता है। इसीलिए मैं आपको इतना डिटेल में बता रहा हूँ। पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग पर फैला हुआ है ये, एक तिहाई, ये इंपॉर्टेंट है, प्लीज मैं बार बार बता रहा हूँ, वन थर्ड पे फोकस करो, ठीक है बच्चों, वन थर्ड पे फोकस करो। उसके बाद में ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है, ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। आपको बोला जा सकता है कि वो वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है पूर्व। अब ये ईस्टर्न हेमिस्फीयर क्या है सर, तो देखो ये है आप, ये हमारा, आप जानते हो हमारा पूरा अर्थ का मैप है। आप ये भी जानते हो फ्रेंड्स कि इस तरीके से यहाँ से हमारी प्राइम मेरिडियन जाती है, है ना, जहाँ से, जिससे हम लोग टाइम डिसाइड करते हैं, लैटिट्यूड वगैरह, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो यहाँ से एक लाइन हमने ड्रॉ कर दी है, इमेजिनरी लाइन। इसके वेस्ट में जो पार्ट है जितना भी, उसको हम वेस्टर्न हेमिस्फीयर बोलते हैं, और इसके ईस्ट में जो है, इस लाइन के ईस्ट में जितना भी पार्ट है उसको हम बोलते हैं ईस्टर्न हेमिस्फीयर, पूर्वी गोलार्ध, ठीक है। दो हिस्सों में बांट दिया है हमने।
तो फ्रेंड्स आप लोगों को ये याद रखना है कि इस लाइन के, इस लाइन के ईस्ट में जितना भी है वो सारा का सारा ईस्टर्न हेमिस्फीयर के अंदर में आता है। तो एशिया कौन से हेमिस्फीयर में आया? ईस्टर्न हेमिस्फीयर में, पूर्वी गोलार्ध में। तो आपको याद रखना है कि जो आपका एशिया, आपका नहीं मेरा भी है वो, ठीक है, तो हमारा एशिया, ठीक है, पूर्वी गोलार्ध में आता है, ओके। उसके बाद में फ्रेंड्स ये जो है आपको ये याद रखना है कि कर्क रेखा जो है इस महाद्वीप से होकर गुजरती है, कर्क रेखा, ठीक है। कर्क रेखा मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। आप देख सकते हो ये आपका है इक्वेटर, ठीक है, जो बिल्कुल बीच में से है ना अर्थ को, जो ये नदर्न हेमिस्फीयर, उत्तरी गोलार्ध और ये दक्षिणी गोलार्ध, तो जो नदर्न हेमिस्फीयर है यहाँ पर में आता है हमारा एशिया, ठीक है। ईस्टर्न में तो आता ही है, ईस्ट में, नॉर्थ में भी आता है, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में भी। तो फ्रेंड्स ये जो हमारा एशिया है इसके ऊपर में से इन तीनों में से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इक्वेटर और कैंसर, इन तीनों में से सिर्फ एक ही लाइन जाती है, वो कौन सी है? Tropic of cancer. तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, आपको एग्जाम में कंफ्यूज करने के लिए बोला जा सकता है कि भाई एशिया महाद्वीप में से इक्वेटर भी जाता है, ठीक है। तो नहीं फ्रेंड्स, आपको याद रखना है कि जो आपका कैप्रिकॉन है वो बिल्कुल बीच में से होकर गुजरता है, ये आपको याद रखना है। इक्वेटर जो है वो बिल्कुल सिर्फ टच करते हुए जाता है, आप यहाँ पर मैं देख सकते हो बिल्कुल सिर्फ टच करता है साउथ में, बट जो कैप्रिकॉन है वो उसके बीच में से होकर गुजरता है। उसके बाद में फ्रेंड्स एशिया और यूरोप, आपको पता है फ्रेंड्स, अगर आप यहाँ पर मैं देखो तो आपको यहाँ पर मैं दिखेगा कि एशिया और यूरोप जो है वो लैंड पर कनेक्टेड है। ऐसा नहीं है कि जैसे आप देख सकते हो कि नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका थोड़े से अलग है ना, यहाँ से ऊपर में नॉर्थ अमेरिका, नीचे में साउथ अमेरिका, बट एशिया और यूरोप जो है वो तो लगे हुए बिल्कुल। तो इनको कौन अलग करता है? तो इनको अलग करती है यूराल पर्वतमाला। तो यूराल जो पर्वत है, यूराल माउंटेन रेंज, वो एशिया और यूरोप को अलग करती है, ये आपको याद रखना है। क्या हो गया, क्या बात चल रही है कमेंट में? ओके चलो छोड़ो। तो ये आपको याद रखना है, यूराल पर्वतमाला जो है वो एशिया और यूरोप को अलग करती है। देखिए ये है आपका यूरोप, ये है आपका एशिया, ठीक है। तो यूरोप और एशिया को कौन अलग करता है? Ural mountain range. ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, वो मैं आपको दिखा भी दूंगा। उसके बाद में यूरोप और एशिया का जो ये संयुक्त भूभाग है, ठीक है, ये जो पूरा भाग है ये वाला, इसको मिलाकर क्या बोला जाता है? यूरेशिया। यूरोप से हमने यू ले लिया, ठीक है, यू और ई यू आर ले लिया है, और एशिया से एशिया ले लिया है, तो यूरेशिया बन गया ये। तो ये जो संयुक्त भूभाग है इसको क्या बोला जाता है? यूरेशिया बोला जाता है। यूरोप और एशिया को मिला के यूरेशिया बोला जाता है, ये भी आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने देख ली। अब एक क्वेश्चन पूछा था जुलाई 2013 में, अब इसका आंसर दो, बताओ कितने लोग आंसर दे पाते, देखते हैं।
जल्दी बताओ इसका answer. Thank you Rimpi ji. अरे वो कोर्स की बात मत करो यार, अभी फ़िलहाल में अभी हम यूट्यूब पर फ्री पढ़ रहे हैं ना। देखो आप लोगों ने आप लोगों ने मेरे को कभी देखा क्या मैं कोर्स के बारे में बहुत ज़्यादा प्रमोशन कर रहा हूँ या कुछ कर रहा हूँ? अभी फ़िलहाल हम पढ़ रहे हैं ना, हम पढ़ाई पे फोकस करते हैं क्योंकि हमारा मेन कंसर्न वो है आपका पेपर निकलना चाहिए, ठीक है। कोर्स के बारे में बात करने के लिए पूरी ज़िंदगी पड़ी है, अभी फ़िलहाल आप यहाँ पर मैं पढ़ लो, उसके बाद में हम देखेंगे। वेरी गुड, तो आंसर है एशिया और यूरोप को अलग करती है यूराल पर्वतमाला, ठीक है। मैंने आपको बताया था यहाँ पर मैं आपकी यूराल पर्वतमाला, ठीक है, वो एशिया और यूरोप को अलग करती है। तो एशिया के बारे में हमने पढ़ लिया, अब हम यूरोप के बारे में भी पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। तो ये है आपका यूरोप, ठीक है। यूरोप ये एशिया के वेस्ट साइड में है, ये आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है कौन से साइड में है, तो एशिया के वेस्ट साइड में है, ठीक है। एशिया के मुकाबले में बहुत छोटा है, ये छोटा बच्चा है, ठीक है, तो छोटा है एशिया के मुकाबले में। आर्कटिक सर्कल, ठीक है, आप लोगों को पता है यहाँ से आर्कटिक सर्कल जाता है, ठीक है, ये इधर साइड से, ये यहाँ से अगर मैं आपको मैप से दिखा पाऊँ इस तरीके से, ठीक है, तो आर्कटिक सर्कल जो है वो इस पर से जाता है, यूरोप को टच करता है आर्कटिक सर्कल, तो आर्कटिक सर्कल जाता है, ये आपको याद रखना है यूरोप के ऊपर से, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पर क्वेश्चन बन सकता है कि यूरोप के ऊपर में से कौन सी लाइन जाती है। तो ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन नहीं जाती, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जाती है क्या? नहीं जाती। इक्वेटर जाती, इक्वेटर का तो सवाल ही नहीं उठता सर, इक्वेटर तो यहाँ है, कहाँ यूरोप कहाँ इक्वेटर, बहुत दूर दूर है दोनों, ठीक है, तो इक्वेटर तो जा ही नहीं सकती। कैंसर यहाँ पर में है कहीं तो भी, इधर में, कैप्रिकॉन यहाँ पर में कहीं तो भी, ठीक है, तो यहाँ से सिर्फ आर्कटिक सर्कल जाता है, ये आपको याद रखना है। और ये तीन साइड से वाटर बाउंड्री से घिरा हुआ है, यहाँ पर मैं देखो यहाँ वाटर है, ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर मैं नीचे में आप देख पा रहे हो, यहाँ पर मैं भूमध्य सागर है नीचे में, कैसे दिखाऊँ, यहाँ पर मैं देखिए, और ऊपर में भी सागर है, और एक साइड में तो एशिया है, तो तीन साइड में वाटर और एक साइड में एशिया। जी तहसीन जी बिल्कुल, मैं कोशिश करता हूँ डाल देंगे उसको, या फिर आप आपके कोर्स में भी डाल देंगे इसको, डोंट वरी। तो ये याद रखना है। हो गया, अफ्री यूरोप के बारे में पढ़ लिया, जो भी क्वेश्चन बन सकते थे। अफ्रीका के बारे में देखते हैं, फिर मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। अफ्रीका कंटिनेंट के बारे में देखो फ्रेंड्स, ये सेकंड लार्जेस्ट कंटिनेंट है आपका। सबसे बड़ा कौन सा है, सबसे बड़ा भाई कौन है? एशिया, ठीक है, आपका एशिया, हमारा एशिया। उसके बाद में अफ्रीका आता है, सेकंड लार्जेस्ट कंटिनेंट है, ये पॉइंट याद रखना इंपॉर्टेंट है। अब ये एक लौता कंटिनेंट है दुनिया का, ठीक है, अरे हाँ, ये एक लौता कंटिनेंट है दुनिया का जिसके ऊपर में से Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर तीनों पास होते हैं। इसको देखो ध्यान से आप, ये है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है, ये है आपका इक्वेटर, ठीक है, ये है आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। तो आपने देखा ये तीनों के तीनों लाइन जो है ना वो इस, इस इक्वेटर, इस कंटिनेंट पे से पास हुई है। तो ये दुनिया का अकेला एक लौता कंटिनेंट है जिसमें से Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर तीनों पास हो सकती है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, 2019 में इस पर क्वेश्चन पूछा गया था, दिसंबर 2019 में लेटेस्ट, इसीलिए मैं आपको ये सारा कंटेंट करवा रहा हूँ। तो यह याद रखोगे आप लोग। चलो एक बार मेरे को, मेरे को आंसर दो, आप लोग लिखोगे, ठीक है। Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर ये कौन से कंटिनेंट में से पास होती है? इकलौता कंटिनेंट अफ्रीका। प्लीज इसको याद रखो, ये कई सारे एग्जाम में पूछा जाता है। इक्वेटर जो है वो तो इसके बिल्कुल मध्य में से होकर गुजरती है, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मैं बिल्कुल बीचों बीच में से इसको काट रही है, दो पार्ट में इसको डिवाइड कर देता है। ओके, अब एक चीज़ आपको ये याद रखनी है कि इसको दो पार्ट में डिवाइड तो करता है, बट आप देखोगे कि कम, कम हिस्सा जो है वो साउथ में है और ज़्यादा हिस्सा नॉर्थ में है। तो इसका लार्ज पार्ट जो है ना वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, क्योंकि इक्वेटर जो है वो तो नॉर्थ और साउथ में डिवाइड कर देता है ना। ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है इक्वेटर के ऊपर वाला, और नीचे वाला सदर्न हेमिस्फीयर। तो देखो, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ज़्यादा हिस्सा है, सदर्न हेमिस्फीयर में कम है। तो ये याद रखना है कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में अफ्रीका का ज़्यादा हिस्सा है, इस पर क्वेश्चन बन सकता है, प्लीज़ याद रखिए इसको, ठीक है। ये याद रखोगे पॉइंट ये वाला, क्योंकि मुझे इस पॉइंट का डर है कि अगर ये आया और ये आप भूल गए तो मुझे बड़ा अफसोस होगा कि यार मेरे बच्चे ये भूल गए। अब इसका आंसर करो, और ये लेटेस्ट क्वेश्चन है दिसंबर 2019 का। जल्दी जल्दी बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। वेरी गुड, इस क्वेश्चन का आंसर देखो, अफ्रीका के बारे में क्या सही है, मान लो बाकी कुछ नहीं पता हमें, ठीक है। देखो, it is separated from Asia by Ural mountain on the west. आपको पता है ना यूराल माउंटेन कौन करता है, अभी हमने देख लिया भाई, एग्जामिनर को बोलो थोड़ा सा टफ क्वेश्चन बनाए। यूराल माउंटेन को कौन सेपरेट करता है? एशिया और यूरोप करता है। एशिया और यूरोप को यूराल माउंटेन सेपरेट करता है, है ना। ये आप एग्जाम में सोच सकते हो कि एग्जामिनर ने तो टफ ही क्वेश्चन नहीं बनाया, ठीक है। Large part of Africa lies in the southern hemisphere. अरे नहीं, अभी हमारे danish sir ने बताया था हमें कि जो लार्ज पार्ट है अफ्रीका का बड़ा हिस्सा जो है ना वो उत्तरी गोलार्ध में लाई करता है, ना कि सदर्न हेमिस्फीयर में। कुछ तो टफ क्वेश्चन बना लेते भाई, ऐसा आपने बोलना चाहिए, मैं नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि टफ क्वेश्चन नहीं बनाया, बट आपको अब ईजी लगेगा क्योंकि हमने बहुत डिटेल में पढ़ा है फ्रेंड्स, ठीक है। आप यकीन मानिए बहुत ज़्यादा सोच समझ के एक एक पॉइंट के ऊपर मैं घंटों घंटों सोचने के बाद में मैं आपको पढ़ाता हूँ कि कब कौन सी चीज़ बोलनी है, किस पॉइंट पर फोकस करना है, ठीक है।
हाँ तो ये आपको याद हो गया यूराल माउंटेन्स कहा था। सदर्न हेमिस्फीयर नहीं, नदर्न हेमिस्फीयर में अफ्रीका का ज़्यादा हिस्सा है, यहाँ हमने देख लिया ये बड़ा हिस्सा नदर्न हेमिस्फीयर में आता है, ठीक है। उसके बाद में it is the only continent through which the Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn and equator passes, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको, ये सही है। गोबी डेजर्ट का है ये बता सकता है मेरे को कोई? जल्दी बताओ, गोबी डेजर्ट का है? बिल्कुल नेहा कुरैशी जी ने बताया है, गोबी डेजर्ट जो है वो मंगोलिया के अंदर में है, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, गोबी डेजर्ट इसमें नहीं आता है, ठीक है, अफ्रीका में नहीं आता है, तो ये गलत था पॉइंट। अब देखो कितना ईजी हो गया, आपसे एक सही पूछा था, आपने तीनों के तीनों पॉइंट के एक्सप्लेनेशन दे दिए, ऐसे ही होगा। तो प्लीज़ एक बार दबा के लाइक और शेयर ज़रूर कर दो यार, ठीक है। हम सब मिलकर इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना डिटेल में पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलो एक बार शेयर ज़रूर कर देना, 215 216 लोग जितने देख रहे हैं ना वो पूरे एक साथ शेयर कर दो हर जगह पे ऊपर में एक मिनट में। बिल्कुल आंसर है 4। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे नॉर्थ अमेरिका के बारे में, ठीक है। उससे पहले बता दूं हमने एशिया के बारे में पढ़ लिया, तब तक आप लोग एक एक बार शेयर कर दो, एक एक बार शेयर के बटन के ऊपर में क्लिक कर दो, जिसने लाइक नहीं किया वो लाइक कर देना। यूरोप के बारे में पढ़ लिया, अफ्रीका के बारे में पढ़ लिया है, अब बारी आती है नॉर्थ अमेरिका की, ठीक है। तो फ्रेंड्स नॉर्थ अमेरिका जो है वो थर्ड लार्जेस्ट कंटिनेंट है, ठीक है। पहला कौन सा था ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है आप लोगों से, ध्यान से देखो कि बताओ उनके साइज के हिसाब से अरेंज करो, साइज के हिसाब से अरेंज करने के लिए बोला जा सकता है। तो पहले नंबर पे कौन है? पहले नंबर पे एशिया है, दूसरे नंबर पे अफ्रीका है और तीसरे नंबर पे नॉर्थ अमेरिका। ये अब तक हम देख चुके हैं, इसको अपडेट करेंगे हम आगे में। तो थर्ड लार्जेस्ट कंटिनेंट है नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। ये पूरी तरह से नदर्न हेमिस्फीयर और वेस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। मैंने अभी आपको बताया कि ये एक लाइन है आपकी, है ना, प्राइम, ये आपकी मेरिडियन लाइन, ग्रीनविच लाइन। इसके वेस्ट में जो होता है वो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है, ठीक है, वेस्टर्न हेमिस्फीयर। तो आपका नॉर्थ अमेरिका जो है वो वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है। उसी तरह से जो इक्वेटर है वो भी आपकी जो अर्थ है, ठीक है, उसको दो हिस्सों में बांटता है। एक होती है नदर्न हेमिस्फीयर, ठीक है, नदर्न हेमिस्फीयर इक्वेटर के ऊपर में, और इक्वेटर के साउथ में होती है सदर्न हेमिस्फीयर, दक्षिणी गोलार्ध। तो आप देख सकते हो कि जो आपका नॉर्थ अमेरिका है वो पूरी तरह से वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आ रहा है, ओके। उसके बाद में आप देख पा रहे हो कि ये पूरी तरह से नदर्न हेमिस्फीयर, उत्तरी गोलार्ध में आ रहा है, है ना। तो नदर्न और वेस्टर्न दोनों में आता है ये, ठीक है, ये आपको याद रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अभी कहा गया, हाँ, तो ये आपको समझ में आ गया। उसके बाद में फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है यहाँ पर मैं कि ये तीन ओशियन से कनेक्टेड है, तीन तीन ओशियन इससे कनेक्टेड है। कौन से कौन से सर ये भी बता दो थोड़ा सा, ठीक है सर वो बता देते। यहाँ देखो वेस्ट में पैसिफिक ओशियन है नॉर्थ अमेरिका के, ईस्ट में अटलांटिक ओशियन है, और नॉर्थ में अगर आप देखोगे तो आर्कटिक ओशियन आता है ऊपर में, क्योंकि अर्थ तो गोल है ना, आप थोड़ा इमेजिन करो अर्थ गोल है, ठीक है। तो ऊपर में क्या होता है, ठीक है, आर्कटिक ओशियन आता है ऊपर में, तो ये आपको याद रखना है।
ओके गुड। तो तीन साइड से ये ओशन से घिरा हुआ है, ये आपको याद रखना है। उसके बाद में फ्रेंड साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका को एक लिंक जोड़ती है, उसका नाम है इस्थमस ऑफ पनामा। इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था, आप लोगों को पता होगा, ठीक है। ये देखो यहाँ पर मैं, ये आपका नॉर्थ अमेरिका है, ये साउथ अमेरिका है, और यहाँ पर मैं आप देख सकते हो छोटी सी पट्टी है, ज़मीन की पट्टी, वो आपके इन दोनों भूभागों को जोड़ती है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, ऐसी छोटी सी पट्टी जो दो बड़े बड़े भूभागों को जोड़ती है उसको हम इस्थमस बोलते हैं, स्थल संधि। तो ये जो एक सन, एक छोटी सी जगह है जो आ, दोनों बड़े बड़े भूभागों को जोड़ती है, उसको हम बोलेंगे इस्थमस। और ये जो दो नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका को जोड़ने वाला जो भूभाग है उसको बोला जाता है पनामा, इस्थमस ऑफ पनामा। तो ये भी आपको याद रखना, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस्थमस ऑफ पनामा कौन से दो कंटिनेंट को जोड़ता है। तो कौन से दो कंटिनेंट को जोड़ता है बच्चों बताओ, नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को। साउथ अमेरिका के बारे में भी बात कर लेते हैं, अभी इतना खर्चा हो गया है तो। ये पूरी तरह से सॉरी पूरी तरह से नहीं, मोस्टली ये सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर में आता है, दक्षिणी गोलार्ध के अंदर में। वर्ल्ड की लार्जेस्ट लॉन्गेस्ट सॉरी ठीक है longest mountain range Andes mountain range जो है वो इसी के अंदर में उसी के अंदर में है। आप यहाँ पर में देखिए, ये है एंडीज, आप देख सकते हो ये पूरा ऊपर से नॉर्थ से स्टार्ट हुई है, साउथ अमेरिका के नॉर्थ पार्ट से, उत्तर से, और यहाँ देखो पूरा ये इसके ईस्टर्न सॉरी वेस्टर्न पार्ट से पूरी तरह से यहाँ से देख सकते हो आप, यहाँ से बह रही है। तो आपको ये याद रखना है कि पूरा नॉर्थ से लेकर साउथ पूरा यहाँ से यहाँ तक पूरा है। और कौन से साइड में है ये साउथ अमेरिका के? साउथ अमेरिका के वेस्टर्न साइड में, ये भी याद रख लेना, वेस्टर्न बाउंड्री के ऊपर में, पश्चिमी किनारे के ऊपर में। ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जो जो इंपॉर्टेंट है वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। एंडीज साउथ अमेरिका में है, पूरा पूरी जो वेस्टर्न किनारा है वहाँ पर में ये फैला हुआ है। वर्ल्ड की जो लार्जेस्ट रिवर है, सबसे ज़्यादा पानी वाली, अमेजॉन, ठीक है, वो भी यहीं पे प्रेजेंट है। आप देख सकते हो यहाँ पर में ये है अमेजॉन रिवर, ब्राज़ील में से होकर बहती है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलो अब इस क्वेश्चन का आंसर तो ये जुलाई 2013 में पूछा गया था। और अपन, आपको पता है अपन प्रूफ के साथ ही बात करते हैं, सारे ओरिजिनल स्क्रीनशॉट है आप देख लो यहाँ पर मैं, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। बस कुछ अति होशियार लोग होते हैं कि सर और और टफ पढ़ाओ, और टफ पढ़ाओ, और टफ पढ़ाओ। भाई टफ क्वेश्चन एग्जाम में पूछेंगे तो पढ़ाएंगे ना। अब अगर आपको ईजी क्वेश्चन भी टफ लगते हैं तो फिर उसमें हम क्या कर सकते हैं। तो मैं आपको सारे क्वेश्चन करवा रहा हूँ प्रीवियस ईयर वाले, और आप देख सकते हो कि कितने ईजी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलो वेरी गुड, कॉन्ग्रेचुलेशन फ्रेंड्स, 300 से भी ज़्यादा लाइक्स हो चुके हैं, तो आप सभी को कॉन्ग्रेचुलेशंस, मुझे भी और edutap की पूरी टीम को भी। चलो आंसर आ गया, गुड, ठीक है। सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? एंडीज है। कहाँ पर में है? तो साउथ अमेरिका में, ये भी याद रखना।
ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया ये सबसे स्मॉलेस्ट कंटिनेंट है पूरे दुनिया में। जितने भी कंटिनेंट है ना उसमें सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा है आपका ऑस्ट्रेलिया। ये आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पर दो, दिसंबर 2018 में क्वेश्चन पूछा गया था कि दुनिया का सबसे छोटा कंटिनेंट कौन सा है। लोग यूरोप और ऑस्ट्रेलिया में कंफ्यूज हो गए थे, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो आपको याद रखना है फ्रेंड्स कि ऑस्ट्रेलिया जो है वो सबसे छोटा कंटिनेंट है। ये पूरी तरह से सदर्न हेमिस्फीयर में आता है, क्योंकि यहाँ से जो है वो इक्वेटर जाती है, तो पूरी तरह से सदर्न हेमिस्फीयर में आता है। छोटा सा है ये, एक आइलैंड कंटिनेंट है और ये सारे पूरी तरह से पूरे सभी साइड से ये वाटर से घिरा हुआ है, पूरे तरफ से पानी पानी है यहाँ पर में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। छोटा कंटिनेंट है सबसे, सदर्न हेमिस्फीयर में आता है, चारों तरफ से पानी से घिरा है और आइलैंड कंटिनेंट है। आइलैंड मतलब क्या होता है, जो चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ होता है ना उसको आइलैंड बोला जाता है। दिसंबर 2018 का क्वेश्चन, जल्दी से इसका आंसर दे दो, जल्दी आंसर करो इसका। सर एल्प्स माउंटेन रेंज का, एल्प्स, एल्प्स जो है ना वो यूरोप में है। मैंने इसके बारे में आपको पता है कहाँ पढ़ाया था, जब हमने वॉल्केनो के बारे में पढ़ा था ना, मैंने आपको बताया था कि एल्प्स कहाँ पर में है, ठीक है। उसके बाद में और भी उससे रिलेटेड जितने भी वॉल्केनिक माउंटेन रेंजेस है वो सारे के सारे हम लोगों ने पढ़े थे, ठीक है। सारे माउंटेन्स के बारे में हम लोगों ने एक चैप्टर में पढ़ा हुआ है। मैं चलो फिर से करवा दूंगा एक चैप, वो चैप्टर, कोई बात नहीं। किसने पूछा था? नेहा जी ने पूछा था आई थिंक शायद। एल्प्स जो है वो यूरोप में है। Europe is second smallest. Very good Namrata. Sir question तो टफ ही है बट आपकी एक्सप्लेनेशन से इजी लग रहे हैं। <laughs> चलो thank you Mamta ji for this compliment. Good. तो आंसर क्या है? आंसर है ऑप्शन नंबर वन ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। अब किसकी बारी आती है? लास्ट बच गया अंटार्कटिका, ठीक है। इसके ऊपर में बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, अभी मैं आपको दिखा दूंगा कि कैसे क्वेश्चन पूछे गए इसके ऊपर में। देखो फ्रेंड्स, एंटार्क्टिका जो है वो पूरी तरह से सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर में आता है। आप यहाँ पर में देख सकते हो ये है एंटार्क्टिका, ठीक है, पूरा तरीके से बर्फ से घिरा हुआ है, ये सदर्न हेमिस्फीयर में आता है। बहुत बड़ा कंटिनेंट है ये, साउथ पोल के पास में है, ठीक है। आपको पता है ना कि इधर में नॉर्थ पोल है आपका, नॉर्थ पोल, और इधर में साउथ पोल है, तो अंटार्कटिका के अंदर में ही आता है। साउथ पोल जो है वो अंटार्कटिका के अंदर में ही है, ठीक है। उसके बाद में फ्रेंड्स आप लोगों को ये याद रखना है कि ये बर्फ़ की एक बहुत ही मोटी चादर से घिरा हुआ है, ठीक है। बर्फ़ की एक चादर पूरे पूरे कंटिनेंट के ऊपर में फैली हुई है, तो ये आपको याद रखना है। सदर्न हेमिस्फीयर में है, साउथ पोल के पास में है, ठीक है, और पूरी तरह से बर्फ़ से घिरा हुआ है Antarctica. No no permanent human settlement, कोई भी इंसान नहीं रहता यहाँ, ठीक है। आपके चाचा मामा नानी दादी का किसी का घर है क्या अंटार्कटिका में, आपने आज तक सुना? या आपके दोस्त के नानी का घर कि मैं आज गर्मी की छुट्टियों में मैं अंटार्कटिका गया था अपने दादी के घर, ऐसा किसी ने कहा क्या आज तक आपसे? कोई नहीं रहता अंटार्कटिका में, ठीक है।
तो अंटार्कटिका में कोई भी ह्यूमन सेटलमेंट नहीं है, इसीलिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बहुत सारे जो देश है, ठीक है, उन्होंने अपने रिसर्च स्टेशन बनाए हुए हैं, उसमें हमारा इंडिया भी है। ये मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, तो प्लीज़ इसको रिवाइज कर लो, जो जिसको पता है उनको रिवाइज होना चाहिए, ठीक है। तो हमारे इंडिया ने भी यहाँ पर में रिसर्च स्टेशन बनाए हुए हैं, पूरी दुनिया के कंट्रीज़ ने बनाई हुई है, मैक्सिमम कंट्रीज़ ने। इंडिया फिर क्यों पीछे रहे, इंडिया ने भी बनाया। मैत्री नाम का एक रिसर्च स्टेशन है और एक है दक्षिण गंगोत्री। मई 2012 के एग्जाम में एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा था, ठीक है, मई 2012 के एग्जाम में कि दक्षिण गंगोत्री क्या है। मैं अभी आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा, कितना मतलब मस्त क्वेश्चन बना था, मुझे तो बहुत पसंद आया वो मई 2012 वाला क्वेश्चन, मैं भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये याद रखना, मैत्री रिसर्च स्टेशन है जहाँ पर मैं जाकर हम वो ना तारों वगैरह के ऊपर में नज़र रखते हैं। फिर दक्षिण गंगोत्री, ये भी एक रिसर्च स्टेशन है भारत का, अंटार्कटिका महाद्वीप के अंदर में हमने बनाया हुआ है, ठीक है। तो चलो अब इसके आंसर दो, तीन क्वेश्चन है बैक टू बैक, फरवरी 2016 का क्वेश्चन है। मैत्री और दक्षिण गंगोत्री नामक भारत के शोध संस्थान निम्नलिखित महाद्वीपों में कहाँ स्थित है? सर एग्जाम फिक्स डेट पर होंगी क्या? देखो संध्या शुक्ला जी, इस बात का जवाब किसी को नहीं पता, ठीक है। हमारे हाथ में क्या है, हमारे हाथ में पढ़ाई करना है। मैं आपको सच में, अगर आप मेरी बात मानो ना, मैं आपको एक सलाह दूंगा, आप लोग उसी डेट को मानकर पढ़ाई कीजिए। बात मानिए मेरी आप, अगर आपको सच में टीचर बनना है, अच्छा परफॉर्म करना है, आप मानिए कि उसी डेट को एग्जाम है, क्योंकि मैक्सिमम लोग, मैं आपको गारंटी के साथ में बोल सकता हूँ कि 75% लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं उतनी एफिशिएंसी के साथ, उनको लग रहा है कि एग्जाम नहीं होंगी, बट जो बच्चा उसी डेट को मानकर एग्जाम की पढ़ाई कर लेगा ना, वो बहुत ज़्यादा आगे बढ़ जाएगा, यकीन मानिए। आंसर क्या होगा इसका? आंसर होगा अंटार्कटिका में। अच्छा ये क्वेश्चन था, बड़ा मज़ेदार क्वेश्चन लगा मुझे, दक्षिण गंगोत्री क्या है? इसके ऑप्शंस देखो आप कितने मस्त हैं। चलो यार देखो, सिर्फ 14 लाइक्स बचे हैं 350 तक पहुंचने में, तो जल्दी जल्दी कर दो शेयर और लाइक्स कर दो जिन लोगों ने नहीं किए हैं, ताकि 350 लाइक हो जाए हमारे फट से। जल्दी बताओ। और ये ऑप्शंस देखो कितने अच्छे ऑप्शंस हैं, मुझे बहुत अच्छे लगे ये ऑप्शंस, वेरी गुड, ठीक है। सर KVS का नोटिस कब आएगा? अ, सचिन यादव जी सच में मुझे नहीं पता KVS कब आएगा, ठीक है, बट आप आपकी तैयारी जारी रखिए, अदर स्किल्स भी डेवलप करते रहिए, ताकि अगर कुछ गड़बड़ हो जाए तो आपके पास में बैकअप में कोई ऑप्शन रहे। दक्षिण गंगोत्री ये कावेरी Origin of river Kaveri in southern India, अरे दक्षिण गंगोत्री कावेरी नदी का कुछ लेना देना ही नहीं है, ठीक है। Meeting point of Ganga and जब गंगा बे ऑफ बंगाल में मिलती है उसको दक्षिण गंगोत्री बोलते हैं। देखो कितना मस्त क्वेश्चन है ना, ये भी नहीं है, ठीक है। Origin of river Ganga in the state of Uttarakhand, Uttar, Uttarakhand राज्य में जो गंगा नदी का उद्गम होता है ना उसको दक्षिण गंगोत्री बोलते हैं। अरे नहीं भाई ये नहीं है, ये क्या है, ये हमारा रिसर्च स्टेशन है जो इंडिया ने इस्टेब्लिश किया अंटार्कटिका में। अब आप बताओ कि अब मुझे बताओ कौन सा बच्चा है, इतने 200 से ज़्यादा लोग देख रहे हैं, मुझे बताओ किसको ये क्वेश्चन टफ लग रहा है अभी, कोई है ऐसा जिसको ये क्वेश्चन अब टफ लग रहा है? कोई भी बच्चा नहीं होगा, मुझे उम्मीद है अब सभी को ये क्वेश्चन ईजी लगेगा और एग्जाम में भी आप बहुत आसानी से करके आओगे, क्योंकि अब आपके मन में बैठ चुकी है सारी बातें, ठीक है। हाँ ये बताऊंगा मैं, ये जो बाकी के सारे क्वेश्चन है ना अभी वो सारे के सारे हम लोग करेंगे, ओके, ऑप्शंस के साथ बताऊंगा वो क्वेश्चन में। Vipul ji thank you Sannu Singh. अब देखो ये क्वेश्चन तो सर हो गई बात, मई में पूछा, फरवरी में 16 में पूछा, 12 में पूछा, अभी भी पूछते क्या? तो बच्चे हाँ पूछते। अभी देखो दिसंबर 2019 में पूछा है लेटेस्ट क्वेश्चन। और जो लोग बोलते हैं ना कि सर टफ पढ़ाओ, एकदम टफ वाले कंसेप्ट कराओ एकदम, कि अंटार्कटिका में जो अमेरिका का रिसर्च स्टेशन है उसके हेड का नाम क्या होगा, इतना मतलब टफ टफ से टफ क्वेश्चन करवाओ। अरे भाई लेकिन क्वेश्चन तो ऐसे ही पूछते हैं, इतना ईजी वाला। और देख लो दिसंबर 2019 का क्वेश्चन ही है, क्वेश्चन ईजी पूछते हैं वो, बस कुछ सैंपल लोग होते हैं नमूने जो बोलते हैं कि सर टफ क्वेश्चन कराओ। अभी मैं कल लाइव सेशन ले रहा था, मुझे एक बच्चा बोल रही थी, एक लड़की थी, वो बोल रही थी कि सर आप आ, और ज़्यादा टफ क्वेश्चन कर। भाई अगर एग्जाम में तो ऐसे ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं। Sanjing Wangsu, I am finding difficult how to prepare SST। आप लाइव सेशन देखिए और जो लोग कोर्स ले सकते हैं वो ले लो, फाइव हंड्रेड रुपीज़। देखो मैं प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, मैं आपके भले के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि आप सेल फिफ्टी का इस्तेमाल करके, ठीक है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपको पड़ जाएगा। हज़ार का है Social Science का कोर्स, आपको पाँच सौ रुपये में पड़ जाएगा, ठीक है। अगर आप ये भी अफोर्ड नहीं कर सकते, मुझे पता है यार बहुत मैं मतलब इतना दिल है हमारे पास कि हमें पता है बहुत सारे लोग नहीं ले सकते, इसलिए मैं यूट्यूब पे तो पढ़ा ही रहा हूँ, साथ ही साथ जो कोर्स बिल्कुल ही नहीं ले सकते, जिन्होंने जो ले सकते वो तो ले लेना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, मैं आप लोगों के लिए बोल रहा हूँ। और जो बिल्कुल ही नहीं ले सकते वो प्लीज़ एन सी ई आर टी पढ़ लेना, ठीक है, टी N C E R T six से लेकर एट्थ स्टैंडर्ड तक की एन सी ई आर टी, ठीक है, जो Social Studies की जितनी भी एन सी ई आर टी वो सारी पढ़ लेना। जो लोग कोर्स नहीं ले सकते, जो ले सकते हैं वो तो ज़रूर ले ले, क्योंकि आपको M C Qs, videos, P D F सारी चीज़ें यहाँ मिल जाती है, साथ ही पेडागोजी भी मिल जाएंगी Social Science की उसी में। तो आंसर होगा आपका अंटार्कटिका, और ये लेटेस्ट क्वेश्चन है।
चलो देखो आप लोगों ने पाँच लाइक से आप लोग रह गए। सेल फिफ्टी कैसे होगा, बस आप जब खरीदते हो ना तो तब वहाँ पर मैं सेल फिफ्टी लिखना कूपन कोड में, आपको आपका आधा हो जाएगा बिल्कुल कोर्स। देखो आप लोगों ने लाइक नहीं किया, हाँ, मतलब आप लोगों ने तो कर दिया, बट हम लोग हमारे टारगेट से पाँच से रह गए, चार से रह गए, चलो तीन सौ छियालीस हो गए, ठीक है। आप लोग एक बार शेयर भी कर देना दबा के, ठीक है, ताकि ये जल्दी से जल्दी जो है ये एक हज़ार लाइक्स हो जाए इसके ऊपर में, वीडियो के ऊपर में, ताकि ऐसे ही वीडियोस और आते रहे आप लोगों को। तो दबा के जितने लोग देख रहे हैं ना, वो दो सौ अठारह लोग देख रहे हैं अभी, सभी दो सौ अठारह प्लस जो लोग ऑफलाइन देख रहे हैं, ठीक है, पूरे लोग एक एक बार शेयर करके ही जाना। जहाँ जहाँ आप शेयर कर सकते हो, लाइक कर देना पहले, शेयर कर देना और उसके बाद ही वीडियो बंद करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना, ठीक है, ताकि देखो लाइक्स और शेयर क्यों ज़रूरी है, क्योंकि आपको पता है हर चीज़ के लिए मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। एक घंटे से कंटिन्यूस पढ़ा रहे, गले को मेहनत दे रहे, तो फ्रेंड्स एक मोटिवेशन चाहिए होता है, हर किसी को चाहिए होता है। आप लोगों ने आपके सीडीपी में भी पढ़ा होगा मोटिवेशन की ज़रूरत होती है, तो मोटिवेशन के लिए ये काम आपको करना है, शेयर लाइक ज़रूर करना है, ठीक है। डिस्कशन फोरम में भी मुझे बता सकते हो जो लोगों ने कोर्स परचेस किया कि आपको लाइव सेशन कैसे लग रहा है, क्या आपको मज़ा आ रही है पढ़ने में, लाइव सेशन रिवीजन में कैसा लग रहा है। डिस्कशन फोरम है कोर्स वालों के लिए, जिन लोगों ने नहीं खरीदा है वो भी डिस्कशन फोरम पे बता सकते हो। सारे ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल है। सर अभी भी है क्या डिस्काउंट? हाँ बिल्कुल है, सेल फिफ्टी यूज़ करो, ठीक है, सेल फिफ्टी कोई भी कोर्स ले लो उस पर सेल फिफ्टी यूज़ करोगे, मतलब डायरेक्ट लिखना, ठीक है, सेल लिखना और कंटिन्यूएशन में फिफ्टी लिखना, आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। So thank you very much sir. जिसको पढ़ना नहीं होता वही बोलते हैं कि और पढ़ाओ। हाँ सही बात है एकदम विकास राज जी आपकी, एकदम जिसको पढ़ना नहीं होता ना वो ना इजी पढ़ते ना टफ पढ़ते। आपकी क्लास छोड़ने का मन ही नहीं करता। Thank you Srishti ji, thank you high thinking, thank you very much सभी को, thank you sir. Tulsi, Kabir Tulsidas, ये सबसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछिए। बिल्कुल मैं आपसे क्वेश्चन पूछ लूँगा नेक्स्ट लाइव सेशन के अंदर में, कोशिश करूँगा कि आपसे ये क्वेश्चन पूछ लूँ मैं, ताकि आपका रिवाइज भी हो जाए। Thank you Manjot ji, thank you very much. और थैंक यू वेरी मच सभी लोगों का जो मेरे आने के पहले ही लाइक कर देते। आज जब मैं आया तब 180 प्लस लाइक्स हो चुके थे, ठीक है, एक नया रिकॉर्ड बन गया था कि लाइव सेशन स्टार्ट करने के पहले 180 plus likes. So thank you सभी का, ठीक है। और देखो चलो 375 लाइक्स हो चुके हैं। So thank you very much friends. और किसी का कुछ है, कहाँ लिखना है, कहीं पे भी लिख दीजिए Rita Pal ji. Thank you, thank you. चलो किसी का कोई कमेंट छूट तो नहीं गया? क्या है आनंद वर्मा जी, आप क्या बोलना चाहते हो कबीर तुलसी से रिलेटेड क्या चाहिए? हाँ कोर्स में सारी एनसीईआरटी कवर हो जाएंगी, बट अगर आप पढ़ना चाहते हो तो आप पढ़ लीजिए, आपके लिए ही फ़ायदेमंद रहेगा। एनसीईआरटी सिक्स से लेकर एट तक की एनसीईआरटी जिसने पढ़ लिया वो फ़ायदे में रहेगा।
सर एक क्वेश्चन पूछना था, नैना मोड़े जी जल्दी पूछिए, एक मिनट है आपके पास, लास्ट एक मिनट, जल्दी से एकदम पूछना, एकदम फास्ट टाइपिंग, क्योंकि समय खत्म हो गया। Thank you Neema, thank you Srishti, thank you Soni, thank you hi thinking. हाँ सोनी सी हाई एनसीईआरटी कवर किया है, अर्थक्वेक वाले क्वेश्चन भी बता दीजिए। बिल्कुल नेहा सिंह, ठीक है मैं अर्थक्वेक वाला करवा दूंगा अगले लाइव सेशन, किसी एक लाइव सेशन में। अगला लाइव सेशन मंडे को है। KVS PGT commerce idea नहीं है, Pratika Hanchate ji, thank you Madhu, Dheeraj thank you, Rupa thank you, Ritu, Srishti, Rita Pal. हाँ नहीं डेली तो नहीं हो पाएगा यार, क्योंकि बाकी लोगों को भी पढ़ाना है ना, बाकी के भी लाइव सेशन है बाकी टीचर्स के। Thank you Manjot जी पहले ही लाइक कर देने के लिए। सबके नाम ले लो बिल्कुल। सृष्टि मंडे पाँच पी एम को है। Good evening Rajendra Rimpi ji, good morning, good evening, good afternoon Rimpi, thank you Namrata. Shweta Kumari आपका नाम ले लिया है। Pooja Gang thank you, thank you Srishti. Common service centre जी के आपका नाम ले लिया है मैंने। हाँ सोनी जी कवर है। भूमिका गौतम जी भी लाइक करते हैं, बहुत सारे लोग लाइक करते हैं, मतलब मेरी सोशल आर्मी बहुत बड़ी है, बहुत सारे लोग हैं, आप लोग बहुत अच्छे लोग हो आप। सोफियूर रहमान जी, विपुल कुमार, नैसा शर्मा, स्नीत कौर जी, ज्योग्राफी पूरा कंप्लीट करवा दूंगा, don't worry. Neha Kumari ji timing पाँच बजे है मंडे के दिन और वेडनेसडे के दिन। एनसीईआरटी KVS के लिए बारहवीं तक पढ़नी पड़ेंगी, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। सब्जेक्ट कौन सा पढ़ना है? Social science ऑब्वियसली, अगर आप Social Science का पेपर दे रहे हो तो Social Science की सारी एनसीईआरटी, सिविक्स, ज्योग्राफी और हिस्ट्री की जितनी भी है। खिलजी भी करवा दो, चलो ठीक है, खिलजी, सूरसार सब करवा देंगे अपन। नहीं नहीं आता काव्या जी, नहीं आता, डोंट वरी, आप पढ़ सकते हो। Thank you Shakir Sheikh जी आपके लाइक के लिए, आपके सपोर्ट के लिए, और आपके कमेंट्स मैं बिल्कुल देखता हूँ, अच्छे से सीखता हूँ आपके कमेंट्स। बिल्कुल अर्थक्वेक वाले भी करवा देंगे, हिस्ट्री सिविक जब कुछ करवा देंगे। हाँ कबीर तुलसा जी से, तुलसीदास जी से रिलेटेड क्वेश्चन भी करवा देंगे। रोज़ नहीं ले सकते यार, क्योंकि रोज़ जो है बाकी लोगों की क्लासेस भी होती है ना, सोनिया मैम की, अंकुर सर की, प्रीत मैम, बाकी ईशा मैम, सभी की क्लास होती है, तो टाइम नहीं है बचता है। Very good Rupa Rani, very good. Friday को किसी और की क्लास है यार, इसीलिए।
जनरल अवेयरनेस में आपका नाम है बट केतन सर के लेक्चर है KVS के पीआरटी। हाँ मैं वो अपडेट करना है उसको, नैना मुडे जी जो जनरल अवेयरनेस वाला बोल रहे हो ना, वो मैं उस मैं उसमें अपडेट कर दूंगा, डोंट वरी। कोर्स कहाँ से ले, तो ये है वेबसाइट edutap dot co dot in, यहाँ पर जाइए आपको मिल जाएंगे सारे कोर्स। नम्रता जी फ्राइडे को किसी और की क्लास है, सिविक्स में कंफ्यूज हो जाता, कोई बात नहीं, सिविक्स पूरा कम कर लेंगे। भूमिका गौतम जी आपका नाम कितने बार ले लिया, कल भी लिया, परसों भी लिया था मैंने आपका नाम, और आप बहुत स्वीट हो भूमिका जी, डोंट वरी, ऐसे ही अच्छे से पढ़ते रहिए। परम कंप्यूटर आपका नाम तो हज़ारों बार ले चुके हैं यार, आपको तो पर्सनली मेल भी किया है। मोइना विश्वास जी बहुत बढ़िया, आप भी जुड़ गए हमारे साथ, गुड। प्रिया भट्टी जी बहुत, अब आपको एसएसटी अच्छी लगती है ना, गुड। सर कमेंट पीछे छूट गए, अरे वो कैसे करे यार, पीछे पढ़ाना ज़रूरी था ना। प्रांजल लागचू जी आपका भी नाम ले लिया, और कोई बचा है नाम लेने वाला? सर फ्राइडे को क्लास नहीं लेंगे, नहीं फ्राइडे को किसी और की क्लास है। कंटेंट में किस सब्जेक्ट से पूछते हैं? History, civics, geography. Pooja Gupta ji <laughs> sir your voice is like butter, thank you Kavya Katiyar ji, thank you, thank you common service, thank you. Mughal Mughal सल्तनत, चलो ठीक है मुगल सल्तनत करवा देंगे। शाकिर शेख बिल्कुल। Social army for CTET war, बिल्कुल। सुषमा सुष्मिता भांजा ने अच्छा बोला है कि ये आपकी सो, हमारी सोशल आर्मी है, CTET हमें क्लियर करना है, CTET को फतेह करना है हमें इस बार, सोशल आर्मी है हम। Thank you Priya. Pedagogy बीस नंबर का आता है। पूजा गैंग आपका नाम ले लिया है, प्रांजल लांगछू भी आपका नाम ले लिया है। <laughs> मेरे कमेंट में मज़ा आता है, थैंक यू सृष्टि। स्टार्ट करें सर, गीता गीता कुमरी चौन गीतिका पुनीत चौधरी जी स्टार्ट करे सर, स्टार्ट करके ख़त्म हो गया class. Thank you, thank you सभी का, thank you very much friends. बिल्कुल इतने सारे लोग हैं। कॉमन सर्विस जी आपका भी नाम ले लिया है, फिरोज़ अहमद खान जी आपका नाम ले लिया है, बिल्कुल। तो अभी किसी का नाम छूट गया हो ना तो माफ़ कर देना, नेक्स्ट लाइव सेशन में ले लेंगे अपन, ठीक है, क्योंकि समय खत्म हो गया है। तो चलो आप लोग शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी से एक एक बार अच्छे से। नेक्स्ट लाइव सेशन में मिलते हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए thank you very much, take care and bye.